विदेशी परिंदों से गुलजार हुई पौंग झील में पक्षियों का शिकार करने के लिए निजी नहीं बल्कि बाहरी लोग पहुँचते हैं। ऐसे लोगों पर शिकंजा कसने के लिए वन्य प्राणी विभाग ने टीमों का गठन किया है ताकि पक्षियों का अवैध शिकार ना किया जा सके। वन्य प्राणी विभाग के माध्यम से निजी भूमि में लगाए गए जाले भी उखाड़ दिए गए हैं। इन जालों में फंसकर कई बार पक्षियों की मृत्यु हो जाती है। ऐसे जालों को विभाग की तरफ से उखाड़ दिया गया है। विभाग का फ्लाइंग स्क्वाड तथा टेरिटोरियल का स्टाफ भी पूरी तरह से अलर्ट है। इसके साथ ही वन्य प्राणी विभाग ड्रोन के माध्यम से भी पौंग डैम में प्रवास के लिए पहुँचे पक्षियों पर निगरानी रखी जाती है। सुनिश्चित किया जा रहा है कि कोई भी पक्षियों का अवैध शिकार न कर पाए। बता दें कि कुछ वर्ष पहले पौंग झील किनारे कई पक्षी मृत पाए गए थे। कयास लगाए जा रहे थे कि जंगली जानवर इन्हें अपना शिकार बना लेते हैं। हालाँकि बाद में इसका पता भी चला कि कई लोग इनका अवैध शिकार कर रहे हैं। अवैध शिकार का पता चलने के बाद वन्य प्राणी विभाग की तरफ से पक्षियों के अवैध शिकार को रोकने के लिए तैयारियाँ की गई। विभाग ने पक्षियों की सुरक्षा के मद्देनजर पौंग झील को 15 बीट में विभाजित किया है। इन बीट में बर्ड वॉचर्स की 15 टीमें गठित की गई है, जो दूरबीन के जरिए दिन रात पक्षियों की सुरक्षा में चौकस है। जाहिर है कि इस बार भी पौंग झील में पक्षियों की 80 से अधिक प्रजातियाँ पहुँची हैं।
पौंग डैम में we also receive complaints from several quarters, ऐसे शिकारी हो रहे हैं और पोचिंग हो रही है एंड हम तुरंत उसको इन्वेस्टिगेट तो करते हैं। और अभी तक हमारा पास हार्ड एंड फास्ट एविडेंस नहीं है जैसे पोचिंग का। हमने जो जगह पर इन्होंने ट्रैप्स वगैरह लगाया in order to protect their own private land में जो अपनी एग्रीकल्चर फील्ड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए ट्रैप्स लगाते हैं, सो उसको हमने उखाड़ा क्योंकि कभी-कभी उसमें फंस जाता है। बट लेकिन हालाँकि जो लोकल्स जो पौंग डैम का है उनका मोटिव ये नहीं है पोचिंग का, it might be the work of the outsiders जो पोचिंग करने के लिए आते हैं। बट हमारा जो टीम्स हमेशा पेट्रोलिंग करते हैं 24/7, हमारा फ्लाइंग स्क्वाड भी है और टेरिटोरियल का स्टाफ भी मतलब, अ, पेट्रोलिंग में है हमेशा। और अभी तक हमारे पास कोई ऐसे एविडेंस नहीं है जो मीट और कुछ मिला, because क्योंकि वहाँ पे जो लोगों का मतलब टेंडेंसी है rather it is tilted towards protection. और वहाँ का जितने भी जो लोकल्स है they are also you know उनको भी काफ़ी नॉलेज है ये, क्योंकि ये पक्षी अगर बचेगा तभी उनका फील्ड में भी मैन्योर वगैरह मिल, मिल जाता है। So there is no as such tendency to poach at least from the local people. So जो भी बाहर का जो पोचिंग करने के लिए कोशिश करते हैं उनके ऊपर हमारा हमेशा मतलब we act on it and हमारा पार्टी हमेशा पेट्रोलिंग में है और हम ड्रोन से भी मॉनिटर करते हैं हमेशा। सो एज सच, कुछ uh, दो तीन कंप्लेंट्स आए थे, उसी हिसाब से फिर we had remove the traps जो जगह पर इन्होंने इंस्टॉल किया, but otherwise we are always on on the watch and hopefully हम ऐसे इंसिडेंट्स हम अवॉइड करते हैं आगे में।
आपको बता दें कि विदेशी परिंदों से गुलजार हुई पौंग झील में पक्षियों का शिकार करने के लिए निजी नहीं बल्कि बाहरी लोग पहुंचते हैं। ऐसे लोगों पर शिकंजा कसने के लिए वन्य प्राणी विभाग ने टीमों का गठन किया है ताकि पक्षियों का अवैध शिकार ना किया जा सके। पंजाब केसरी टीवी के लिए हमीरपुर से अरविंद सिंह की रिपोर्ट।